Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं 4 मंथ में क्या हार्मोनल चेंज होते हैं अगर आप बेबी बॉय को कंसीव करने वाले हैं। इसके साथ ही हम 4 मंथ में होने वाले हार्मोनल बदलाव के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले प्रेगनेंसी का 4 मंथ आपको लग चुका है, यानी कि चौथा महीना। इस समय अब आपको सांस लेने में काफ़ी कठिनाई महसूस हो सकती है। चौथे महीने के आसपास आपके बेबी करीब 10 इंच लंबा हो जाएगा। इस समय बच्चे की हड्डियों का ढांचा रबर की तरह लचीला है, उसकी स्किन गुलाबी है, अब वो पारदर्शी है। आसपास बेबी का वेट 150 ग्राम के आसपास हो गया है। अब उसकी बॉडी का विकास बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट तेज़ी से होने लगा है। इस समय आपके शरीर में कई हार्मोनल चेंज होते हैं, जैसे आपको सीने में जलन हो सकती है, भूख और प्यास बढ़ सकती है। इसके साथ ही आपको कमजोरी और थकान होगी, आपकी पाचन क्रिया ख़राब हो सकती है या धीमी पड़ सकती है, क्योंकि हार्मोनल चेंज में शरीर में जब कुछ नई चीज़ आती है तो बॉडी में बहुत सारे चेंजेस होते हैं। उन चेंजेस में किसी महिलाओं को बहुत अधिक भूख बढ़ जाती है, किसी को बहुत अधिक थकान होती है, या किसी किसी का तो खाने की जो मात्रा है, क्वांटिटी है, वो काफ़ी कम हो जाती है। अब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं बेबी बॉय से कि 4 मंथ में क्या चेंजेस होते हैं और मेरे क्या एक पर्सनल एक्सपीरियंस है और दादी नानी का क्या कहना है। अगर 4 मंथ आपको कंसीव हो चुका है तो इस समय अब आपको बेबी की मूवमेंट महसूस होने लग सकती है, क्योंकि देखा गया ये है कि बेबी बॉय होते हैं तो मूवमेंट जल्दी करते हैं, वो ज़्यादा सक्रिय रहते हैं, उनको ज़्यादा विकसित और सक्रिय होने में समय लगता है। तो इस समय जो आपकी बेबी की मूवमेंट है आपको महसूस हो सकती है। सेकंड है आपकी भूख बढ़ सकती है, आपको बार-बार खाने का मन कर सकता है। इस समय आप स्पाइसी और तीखा ज़्यादा खाना पसंद करेंगे, जो मेरे साथ होता था, और जो उल्टी वाली प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन आपको कभी-कभी 4 मंथ में भी उल्टियाँ हो सकती हैं, लेकिन जो पहले फर्स्ट से थर्ड मंथ के बीच में ज़्यादा होती थी वो अब नहीं होगी। नेक्स्ट है कोलेस्ट्रॉम स्राव। अगर आपकी स्तन में अब कोलेस्ट्रॉम स्राव का जो रिसाव है वो थोड़ा-थोड़ा बढ़ने लगा है, जो स्तन है उनका भी आकार बढ़ने लगेगा और उनमें थोड़ा पेन भी हो सकता है, निप्पल सेंसिटिव हो सकते हैं, क्योंकि जो बेबी है फीडिंग के लिए इसमें मिल्क तैयार होता है, तो आपको अभी पानी जैसा कभी-कभी आपकी उसमें से निकल सकता है ब्रेस्ट में से। इसके साथ ही आपका बेबी बम्प भी दिखने लगेगा थोड़ा-थोड़ा, क्योंकि बेबी बम्प आपका अगर गोल नहीं है, थोड़ा सा लंबा जैसा दिखने लगा है 4 मंथ से, तो आपको बेबी बॉय होगा, क्योंकि ये सारे सिम्टम्स मेरे साथ भी सही हुआ था और कई महिलाओं के साथ बिल्कुल सही होता है। मैं उन्हीं के बेसिस पर बता रही हूँ, लेकिन आप वीडियो पर फिर भी पूरी तरह डिपेंड ना रहें, क्योंकि हो सकता है आपको यही सिम्टम्स बेबी गर्ल के समय हो। तो कुछ ऐसी चीज़ें आपको हार्मोनल चेंज के साथ हो सकती हैं। 4 मंथ में अब आपके जो पैर हैं और हाथ हैं उनके जो हेयर हैं उसकी आपको थोड़े थोड़े बारीक वाले जो डार्क आपको दिखने लगेंगे, क्योंकि देखा गया है जहाँ वो भी बेबी बॉय होने वाले रहते हैं वहाँ पर हाथ और पैर की जो हेयर की ग्रोथ है वो तेज़ी से बढ़ने लगती है, हाथ की स्किन खुरदुरी होने लगती है, उनमें खिंचाव आने लगता है और सूखी सूखी बेजान रूखी सी दिखाई दे सकती है, जो मेरे साथ होता था। तो ये सिम्टम्स कहीं ना कहीं कई महिलाओं में बिल्कुल सही होते हैं, तो आपको ये भी हो सकता है। अब पेट के निचले हिस्से में आपको थोड़ा सा कड़कपन महसूस हो सकता है। अब धीरे धीरे आपकी जो लीनिया नाइग्रा लाइन है वो हल्की सी आपको दिखाई देने लग सकती है, क्योंकि इससे भी जो दादी नानी है वो अनुमान लगाती थी कि अगर लाइन ऊपर से लेकर नीचे तक है तो आपको बेबी बॉय होगा, क्योंकि जो पुरानी महिलाएँ उनको लीनिया नाइग्रा लाइन नहीं मालूम है, लेकिन वो लाइन बोलकर इसको स्पष्ट कर देती थी कि अगर आपको लाइन बनी है काली ऊपर से लेकर नीचे तक तो आपको बेबी बॉय होगा। तो ये कई महिलाओं में बहुत हद तक सही साबित हुए हैं। आपका नाभि बटन धीरे धीरे अब बाहर की तरफ आने लगेगा, एकदम आपको नहीं आएगा, धीरे धीरे ही आने लगेगा। इस समय आपको नींद बहुत अधिक आ सकती है, आपको दिन में भी कई घंटों से यानी तीन से चार घंटे तक आप निकाल सकते हैं सो के, लेकिन किसी किसी महिलाओं को नहीं आती। अगर मेरी बात करें तो मुझे इस समय नींद बहुत आती थी। फर्स्ट से फोर मंथ या फाइव मंथ में मैंने बहुत ज़्यादा दिन में भी सोया है, तो आपको हो सकता है। और अब आपका तेज़ी से वेट बढ़ने लगेगा। अगर आपका फोर मंथ में दो से तीन या चार किलो वेट बढ़ा है तो कंफर्म है कि हो सकता है आपको बेबी बॉय हो, क्योंकि मुझे ये सिम्टम्स बिल्कुल सही था। हमारी इस टॉपिक पर भी वीडियो बनी है, एक स्टडी के अनुसार बताया अगर महिला का वजन इतना बढ़ा तो उसको बेबी बॉय होने की संभावना ज़्यादा बनी रहती है, क्योंकि पिचहत्तर मिलियन बच्चों पर रिसर्च किया गया है। तो आप देख सकते हैं वो वीडियो। अब आपको क्या नहीं करना है, ज़्यादा कैफीन का सेवन ना करें क्योंकि इससे बेबी की हार्ट रेट बढ़ सकती है। बाहर का खाना खाने से बचें। ओमेगा थ्री सिक्स से नाइन फैटी एसिड की पर्याप्त मात्रा शामिल करें, हेल्दी नाश्ता करें और अपना और अपने बेबी का ध्यान रखें। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching for this video.